Welcome student, मैं Hrithik Sharma MBBS fourth year student. तो आप सभी को पता हुआ कि एक फिजिक्स का क्वेश्चन है, उसके जो ट्रांसलेशन है उसमें एरर आया हुआ है और इस कारण जो उसे सुप्रीम कोर्ट में एक जो केस है वो दायर किया गया है कि सारे हिंदी मीडियम के स्टूडेंट या जिन्होंने इस क्वेश्चन को अटैम्प्ट नहीं किया है उन्हें प्लस फाइव मार्क्स का बोनस मिलना चाहिए या नहीं चाहिए, और साथ में क्या NEET 2021 का जो रिजल्ट है या फिर से आएगा या नहीं आएगा, यानी उस बारे में इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि बहुत सारी जो वीडियो है वो वायरल हो रही है कि क्या नीट में सबको प्लस फाइव मार्क्स बोनस मिलने वाला है या NEET 2021 का रिजल्ट है वो फिर से आने वाला है। तो आप सभी स्टूडेंट को इस वीडियो में अपडेट देने वाला हूँ, तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। मैं आप सभी को बता दूं कि एक फिजिक्स का क्वेश्चन हिंदी के ट्रांसलेट में एरर आया हुआ था, इंग्लिश में जो क्वेश्चन था पूरा करेक्ट था और उसके इंग्लिश में जो एम्पलीट्यूड का अर्थ आया होता, इंग्लिश क्वेश्चन में एम्पलीट्यूड था, उसका अर्थ हिंदी वाले क्वेश्चन में नहीं दिया गया था। तो बहुत सारी खबरें आ रही हैं कि प्लस फाइव नंबर जो बोनस मार्क्स है वो स्टूडेंट्स को फिर से मिलेंगे या जो नीट का रिजल्ट है फिर से आएगा या नहीं आएगा। तो मैं आप सभी स्टूडेंट्स बता दूं कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि एनटीए के पास बहुत सारे केस पहले से ही पेंडिंग में पड़े हुए हैं। और आप सभी को मैं बता दूं कि जो NEET 2021 में जो लीक पेपर हुआ था उसका भी केस अभी तक चल रहा है और उसकी अभी तक हियरिंग हो रही है। उसके नीट पीजी का जो काउंसलिंग है वो भी अभी तक डिले कर दी गई है, उसकी भी हियरिंग हो रही है। और साथ में आपकी एमसीसी की काउंसलिंग भी अभी तक ऑल इंडिया कोटा की 50% सीट्स के लिए वो भी अभी तक डिले चल रही है। तो एनटीए के पास ऐसा कोई नहीं है कि आपको ये फिर से जो है नीट का रिजल्ट फिर से दे। और मैं आप सभी को बता दूं कि इसकी जो हियरिंग है थर्टी नवंबर को होने वाली है और अभी तक वो पता चलेगा कि तीस तारीख के बाद क्या इस पे फैसला आता है। और मैं आप सभी को बता दूं कि आपने देखा होगा कि जब आप, यह आज की बात नहीं है, बहुत बार ऐसा होता है कि जो इंग्लिश के क्वेश्चन, इंग्लिश में क्वेश्चन पूरी तरह से करेक्ट आते हैं, जबकि हिंदी में जो उसके ट्रांसलेशन आता है उसमें हमेशा एरर कुछ ना कुछ आता रहता है। तो उसके जो पेपर आता है क्वेश्चन पेपर में पहले ही लिखा रहता है कि जो इंग्लिश के में जो क्वेश्चन आएगा उसे ही मान्य करा जाएगा, उसे ही वैलिडिटी दी जाएगी, जबकि हिंदी के क्वेश्चन की अमान्य है। आप देख लेना। तो जो प्लस फाइव नंबर की बोल रहे हैं कि प्लस फाइव नंबर बोनस मिलने वाला है, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। और साथ में नीट का 2021 का रिजल्ट है वो फिर से नहीं आएगा। अभी तो उसका 30 तारीख को कैसी उसकी हियरिंग होएगी, उसका क्या फैसला आएगा वो आप सभी स्टूडेंट्स को भी मैं बता दूंगा। लेकिन मेरे हिसाब से, मेरे अकॉर्डिंग तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला आपका। और साथ में अभी भी एमसीसी की जो पीजी की पोस्ट ग्रेजुएटेड की जो काउंसलिंग है वो भी चार हफ्तों तक उसे स्टे लगा दी गई है। तो एनटी के बाद बहुत सारे केस हैं, वो फिर से नहीं देगा कि आपको कि आपका फिर से नीट का रिजल्ट फिर से फिर से आपको दोबारा दे। तो यही बताने वाला था कि आप ऐसी अफवाहों में न पड़े कि आपको plus nine plus five number marks आपको मिलेंगे। आप अपनी काउंसलिंग पे ध्यान दें, आपकी स्टेट्स की काउंसलिंग में कि आपका कौन सा कॉलेज में आपका एडमिशन हो सकता है, कौन से एडमिशन नहीं हो सकता। वैसे तो मैं आप सभी स्टूडेंट्स को इन्फॉर्म कर दूंगा आपके स्टेट्स के बारे में कि कौन से स्टेट्स में काउंसलिंग कब होने वाली है और कौन से में उसका शेड्यूल क्या रहने वाला है, और साथ में आपको उसका सीट मैट्रिक्स, आपको उसकी choice locking, choice filling, seat allotment आपको कैसे करना है, प्रेफरेंस ऑर्डर में कॉलेज को कैसे भरना है, सारी आप सभी स्टूडेंट्स को इन्फॉर्म दे दूंगा। आज के लिए इतना ही। I hope ये वीडियो पसंद आई होगी। ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको ऐसी रियल अपडेट समय समय पर मिल सके। जय हिंद, धन्यवाद दोस्तों।